हेग गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्व चैनल सेल टेक्निकल सेवन जीरू दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाल है कि अगर आप दूसरे किशे की वार्शॉप चैट अपने मोबाईल के अंदर देखना चाहते हैं या फिर दोस्तों आपके वार्शॉप के अंदर कोई भी वीडियो ओडियो डोकॉमेंट अगर डिलीट हो गया है चाए एक साल पुराना है चाए पांच साल पुराना चाहे ऐक घंटा पुराना अगर आपने अपनी गलती शरे डिलीट कर दिया दूस्तों यहां तक आपने मोबाईल भी बदल दिया फिर बी दोस्तों रिकवर कर सकते हैं जो आज मैं आपको लाईफ प्रूबiones करके बताने वाला हूं तो आपको यहां सिरफ ध्यान में रखना तो अपना Gmail होना चाहिए जो भी Gmail डालोगे उनकी दोस्तों completely चैट आजाएगी आपके mobile के अंदर दोस्तों बड़े आसानी से वो कैसे आपको डालना है वो भी इस वीडियो के अंदर जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों अगर आप डिलीट करने के बाजूद अगर आप चाहते हो कि रिकावर करना तो दोस्तों आज मैं आपके सामना रिकावर करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों शिरफ आपको Gmail पता होना चाहिए अगर आप Gmail डालोगे तो दोस्तों किशी की अगर आप अपनी girlfriend की वोर्षव की चैट दोस्तों अगर आप अपनी girlfriend या boyfriend किशी की वोर्षव की चैट अपने मोबाईल में देखना चाहते हो या फिर आपके वोर्षव से कुछ भी अगर डिलीट हो गया मानलो यह मैं वोर्षव पर किशी के साथ मानलो चैट कर रहा हूं जैसे good morning मैंने लिखने send कर दिया और good video send क कर दिया या फिर दोस्तों मैंने कोई अगर यहां से कोई image भी वी छार आपने जना पुरानी पढ़ी है में अगर दोस्तों इस तरह से ठीक है अगर यह आपकी गल्ति से हो गया delete या फिर आपने delete कर दिया इस तरह से जिसे ये डिलीट पर ससका है अब दोस्तों यहां देखी यह finish हो चुका है अब यहां आपको कोई भी देखने को नहीं मिला अब दोस्तों अगर आप रिक्योर करना चाहते हो तो उसके लिए दोस्तों आपको वर्ट्सप में आना 3. में आना और setting वाले section में आने के बाद में दोस्तों यहां आपको option मिलेगा चैट का चैट वाले option पर click करने के बाद में दोस्तों यहां आपको एक option मिलेगा चैट backup का इस पर दोस्तों click करना click करोगे दोस्तों यहां आपको एक option मिलेगा Google account दोस्तों इसके अंदर आप click करके और Gmail ID डालने है ठीक है add account पर click करना click करने के बाद में दोस्तों यहाँ Gmail ID डालने जिस भी आप किशी का भी अगर लेना चाहते हो वो दोस्तों यहाँ Gmail ID आपको डालने पड़ेगी ठीक है Gmail ID डालने के बाद में ड़न करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना उपर आपको option मिलेगा backup का उससे पहले दोस्तों यहाँ आपको option मिलेगा backup आप Google Drive पर click करके और दोस्तों आप backup कम का लेना चाहते हो कम की chat देखना चाहते हो audio, video, image कुछ भी अगर आप delete कर दिया आप ग दोस्तों यह process इस तरह से दोस्तों होगा अब दोस्तों आपको कुछ second के लिए wait करना होगा wait करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना back जाना वापस ठीक है इसी तरह आपको back जाना जो आपको मैंने यह process दिखा जी अब यहाँ delete चाहिए video, audio, image कुछ भी उसके बाद दो दोस्तों आपको क्या करना workshop open करना है जिस भी साथ किसी के भी आप चैट जिसके साथ कर रहे तो उनका अगर record करना चाहते है उसको open कीजिए open करोगे दोस्तों यह वापस इस तरह का interface आपने को देखने को मिल देगे यहां दोस्तों देखिए good morning good video जो भी मैंने लिखा था व वो कवो मैंने डिलीट किया आपके सामने और वापस आपके सामने रिकवर भी कर दिये तो इस तरह दोस्तों आप अपने workshop की डिलीट चैट ओडियो वीडियो डॉकुमेंट कुछ भी अगर दोस्तों रिकवर करना चाहते है तो बड़े आसानी से कर सकते है जो मैंने आज आ युडियों तप्तकिली नमस्का